आज हम एक ऐसे समय में मिल रहे हैं जब टेक्नोलॉजी संगीत की दुनिया में काफी प्रवेश कर चुकी है। मेरा इस कल्चरल फाउंडेशन से आग्रह है कि वो दो बातों पर विशेष फोकस करें। हम लोग ग्लोबलाइजेशन की बात तो सुनते हैं, लेकिन ग्लोबलाइजेशन की जो परिभाषाएं हैं और वो सारी बातें घूम फिर करके अर्थ केंद्रीय हो जाती हैं, अर्थव्यवस्था के ही पहलुओं को स्पर्श करती है। आज के ग्लोबलाइजेशन के जमाने में भारतीय संगीत भी अपनी ग्लोबल पहचान बनाए, ग्लोबली अपना प्रभाव पैदा करे, ये हम सबका दायित्व है। भारतीय संगीत मानवीय मन की गहराई को आंदोलित करने का सामर्थ्य रखता है। साथ-साथ प्रकृति और परमात्मा की वननेस के अनुभव को भी बल देता है। इंटरनेशनल योगा डे, अब सारी दुनिया में योगा एक प्रकार से सहज अस्तित्व उसका अनुभव होता है और उसमें एक बात अनुभव आती है कि भारत की इस विरासत से पूरी मानव जात, पूरा विश्व लाभान्वित हुआ है। विश्व का हर मानवी भारतीय संगीत को जानने, समझने, सीखने और लाभान्वित होने का भी हकदार है। ये हमारा दायित्व है कि हम इस पवित्र कार्य को पूरा करें। मेरा दूसरा सुझाव है कि जब टेक्नोलॉजी का प्रभाव जीवन के हर क्षेत्र में है तो संगीत के क्षेत्र में भी टेक्नोलॉजी और आईटी का रिवॉल्यूशन होना चाहिए। भारत में ऐसे स्टार्टअप तैयार हो जो पूरी तरह संगीत को डेडिकेटेड हो, भारतीय वाद्य यंत्रों पर आधारित हो, भारत के संगीत की परंपराओं पर आधारित हो, भारतीय संगीत की जो पवित्र धारा है, गंगा जैसी पवित्र धाराएं हैं, उनको आधुनिक टेक्नोलॉजी से सुसज्जित कैसे करें, इस पर बहुत कुछ करने की आवश्यकता है।